Hello everyone, welcome to Spandan's cake world. Friends, आज हम बनाएंगे chocolate cake बिल्कुल बेकरी स्टाइल में। ओवरलोडेड chocolate cake ये रहेगा। इजी तरीकों से, ये बहुत ही सिंपल तरीकों से ये chocolate cake को आज हम बनाएंगे। ये वन पाउंड का केक बनेगा। वन Pound chocolate cake के लिए ये स्पॉन्ज बनाया है मैंने। सबसे पहले इसको लेयरिंग करके ब्रेड नाइफ की हेल्प से तीन लेयर में इसको कट कर लिया है। बस ये तीनों लेयर में ही हम अपने केक की आइसिंग करेंगे। आइसिंग करने के लिए सबसे पहले केक बोर्ड पे थोड़ी सी क्रीम लगाएंगे, इसके ऊपर जाएगी केक की पहले लेयर। इसको सोक करेंगे नॉर्मल शुगर सिरप में। आप चाहो तो चॉकलेट गनाश भी इसमें मिला के केक को सोक कर सकते हो। चॉकलेट गनाश में केक और ज़्यादा टेस्टी लगेगा। मैं यहाँ पे सोकिंग और फिलिंग के लिए गनाश यूज नहीं किया है। ये केक की डेकोरेशन में बहुत सारे चॉकलेट के साथ ढेर सारा चॉकलेट गनाश यूज होने वाला है। ऊपर से ये लो कॉस्ट का केक है, इसलिए थोड़ी सी बचत भी करना है ना। बचत नहीं होगा तो ऐसे वाले केक में से मार्जिन कहाँ से निकलेगा। लेकिन ये केक टेस्ट में ख़राब नहीं लगेगा, बिल्कुल परफेक्ट टेस्ट रहेगा इसका। तो केक स्पंज को सोक करने के बाद हम लगाएंगे केक में क्रीम। क्रीम के ऊपर चेरी क्रश और डार्क चोको चिप्स दे के सेकंड लेयर को रख के उसे भी सोक किया। अब सारे सेम स्टेप्स को हमें रिपीट करना है। फिर फाइनल लेयर रख के उसे भी सोक किया। एक पतली सी लेयर क्रीम की लगा देंगे केक के ऊपर ताकि क्रम्स फिनिशिंग में तंग ना करे। इसी को फ्रेंड्स क्रम कोट कहते हैं। ये जो पतली वाली लेयर केक में हम लगा रहे हैं इसको क्रम कोट कहते हैं। अगर कोई बिगनर है तो उनके लिए ये मैं बोल रही हूँ। अब इसके बाद केक को आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देना है। फ्रेंड्स, ये केक कुछ स्टूडेंट्स ने दिए थे, उनको चाहिए था वन पाउंड का केक। मैं तो जानती हूँ वन पाउंड का केक मतलब 454 ग्राम की आसपास रहता है, लेकिन हम तो होम बेकर 500 के ऊपर देते हैं, इसलिए इसको आधा किलो का केक भी बोलते हैं और 500 ग्राम का केक भी बोलते हैं। अलग-अलग जगह पर अलग नाम से इसका वेट को लेकर लोग बोलते हैं, लेकिन हम होम बेकर ना सीधे तरीकों से जानते हैं कि वन पाउंड का मतलब 500 ग्राम का केक है, यानी कि 500 ग्राम का केक है।
और हमारे home bakery business में ज़्यादातर यही pound cake का ऑर्डर ही रहता है, यानी कि 500 ग्राम का ऑर्डर ज़्यादातर रहता है। इसलिए अगर आप नया नया बेकिंग बिजनेस स्टार्ट किए हैं, नया नया आप ऑर्डर रख रहे हैं, तो आप ये छोटे छोटे केक से ही ऑर्डर शुरू कीजिए, धीरे धीरे आपको भी बड़ा ऑर्डर मिलेगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर अब हम ये केक की फाइनल आइसिंग करेंगे। तो बस केक में क्रीम लगा के हल्के हल्के हाथों से इसकी फिनिशिंग किया। इस फिर जो प्लास्टिक वाला कॉम्ब स्क्रैपर आता है ना, वही कॉम्ब स्क्रैपर में इसको ऐसे कॉम्बिंग किया था, लेकिन ये वीडियो में कहीं गुम हो गया है। और गार्निशिंग के लिए ना चॉकलेट गनाश को पाइपिंग बैग में लेके ऐसे ड्रिपिंग दे रही हूँ और पूरे केक के टॉप को भी कवर करूंगी। अच्छा, यहीं पर आप सबसे एक स्पेशल रिक्वेस्ट है, आप सबको अगर मेरी रेसिपी पसंद आती है या यूजफुल लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि मेरी आने वाली वीडियो की सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। अब यहाँ पर फ्रेंड्स, ये केक में ड्रिपिंग हो गई है और केक के ऊपर जो टॉप के ऊपर चॉकलेट गनाश को हम स्प्रेड कर लिए हैं। अब बेस बॉर्डर में बना रही हूँ। बेस बॉर्डर बनाने के लिए ये नूर की एट नंबर की नोजल से ये मैं बेस बॉर्डर बना रही हूँ। ये एक ही नोजल से मैं टीचर्स डे के दिन जितना भी ऑर्डर आया था, ये एक ही नोजल से मैं सारे केक के जो डिजाइन को कवर किया था। फ्रेंड्स, ये केक में ड्रिपिंग के बाद पंद्रह मिनट के लिए केक को फ्रीज में रखा था। फिर इसकी फाइनल गार्निशिंग की, जिसके लिए मैंने यूज किए ये चॉकलेट फैन और चॉकलेट बार, और जो बिल्कुल homemade है, मैं घर पे इसको बनाया था। आप अगर चाहोगे तो ऑनलाइन से इसका मोल्ड खरीद कर आप चॉकलेट को, जो ब्लैक कंपाउंड को मेल्ट करके चॉकलेट मोल्ड पे डाल के फ्रिज में रख के ऐसे चॉकलेट फैन और चॉकलेट बार तैयार कर सकते हो। फिर बेकरी स्टाइल का लुक लाने के लिए केक में ये चॉकलेट गार्निशिंग के बैक साइड में कुछ ऐसे चॉकलेट रेफर्स को स्टैंड करके रखा। ये चॉकलेट रेफर्स Market में आसानी से मिल जाता है, ये घर पर मैं नहीं बनाई हूँ।
ये cake order friends teachers day के लिए था तो थोड़ी सी Whipped क्रीम को, जो व्हिप किया हुआ क्रीम को पाइपिंग बैग में लेके छोटी कट लगा के थोड़ी सी हाथ में स्मूथ करके वो क्रीम को फिर छोटी कट लगा के ऐसे हैप्पी टीचर्स डे को लिख लिया केक के ऊपर और साथ में कुछ चोको चिप्स और कुछ स्प्रिंकल से ये केक को गार्निश किया। तो बस फाइनली ये केक बनकर तैयार हो गया। देखने में ये केक तो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा और मेरे कस्टमर को भी बहुत ही अच्छा लगा। आप ज़रूर बताइएगा कमेंट करके कि आपको ये केक कैसा लगा। आपको लग रहा है ना बिल्कुल बेकरी से बना हुआ केक, तो घर पर आप भी ऐसे ट्राई करिएगा। फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.